नमस्कार मैं डॉक्टर पवन कोरोना वाइरस के इस दौर में आपको क्या डाइट लेगी है कैसे अपना इम्यून सिस्टम स्ट्रॉंग बनाएं कैसे भूर्च करें अपनी इम्यून्टी को तो मैं इसके बारे में कुछ आपको बताने जा रहा हूँ सबसे पहली बात कैसे वीक होता है आपका इम्यून सिस्टम जब आप जन्क फूट लेते हैं फ्राइट फूट लेते हैं डबबा बन फूट लेते हैं फास्ट फूट खाते हैं तो इन सब से आपकी इम्यून्टी इम्यून सिस्टम आपका वीक हो जाता है तो हमें किस टाइक की डाइट लेनी चाहिए तो आज मैं बताऊंगा आपको क्या डाइट लें जिससे हम अपने इम्मीन सिस्टम को स्क्रॉंग बना सकें और इस कोरोना वाइरस से हम लड़ सकें मिलके तो इसमें हमें लेना है वाइटमिन सी विच डाइट कि वाइटमिन सी में बहुत सारे फूट्स आते हैं इतने इस सारे वाय कि अम्य उसी में अनुक्ड ही जैसे लेमन और रिज पाइनेपल लेमन तो हम उभोज कर सकते हैं इतने खाने इस समय औरेंज अर्टेस संत्रे आ रहा हैं संत्रे का सीजन है कि अब खा सकते हैं सबस्क्राइं आप आवला वह अचार खा सकते हैं शंत्रे का स्थे वेजीटेबल्स है है इन सब में वाइटमेंजी काफी रिच काइंटी में पाया जाता है तो इन funding海 सब में वाइटमीन दी औरए जुता है यह सब विर्ट सोर्स है वाइटमिन डी के और नेट्रल सोर्स अगर जाएं वाइटमिन डी का तो संग रेज संग रेज जोती है उससे अल्ट्रा वाइलेट रेज निकलती है यह वी रेज जो हमारी बाड़ी में वाइटमिन डी को नेशरली बनाती है तो आप धूप में जरूर जाएं कम से कम 10 से 20 मिनट सुबह धूप जरूर लें जिससे कि हमारी बॉड़ी में वाइटमिन डी अच्छे से बन सके और ये हमारे इम्मिन सिस्टम को बूस्ट करने में काफी हेल्प कर सकती है जिससे हम कोरोना वाइरस के अटेक से अपने आपको बचा सकते हैं और प्रोटीन डायेटली एक्सरसाइज करें योगा करें योगा और एक्सरसाइज से हमारी बॉड़ी की इम्मिन सिस्टम जो है इस्ट्रॉंग होता है बूस्ट हो जाता है जिससे हमें बैक्टिरिया वाइ रायास इन सबसे लडने के लिए सकती मिलती है हमारी बॉड़ी में ऐक्सीजण जाती है जह हुं आटसे साइस ह Bem तो अब्स एक्सजण प्रॉपर 땇स प्रॉपर्वाडी में जाती है तो हमारा इम्मुन सिस्टम अच्छे से वर्क करता है हमारी बॉडि को एक एक सेल्स को क्या चाहिए ऑक्सीजन चाहिए अक्सीजन नहीं करेगा हमारी वाइटैलिटी हमारी इम्यून सिस्टम लो हो जाएगा तो अपने इम्मून सिस्टम को बढ़ाएं, बैलेंस डाइट लें, डबबा बन, जंक फूड, यह सब फास्ट फूड यह बिलकुल नखाएं और अपने हैंड वॉस अच्छे से करें, कहीं भी बहार अगर जाते हैं तो अपने हैंड वॉस करके ही अंदर अपने घर में एंट्री लें और मार्स्क जरूर लगाएं जब भी आप पब्लिक प्लेस में जाएं वैसे तो लॉकडाउन चलता है तो हमें कई बाहर नहीं कलना हैं अगर कोई जरूरी काम है सबजी लेना है दूद लेना है या कोई मेडिकल एमर्जेंसी आई है तब ही बाहर जाएं वरना बाहर मत जाएं तो आपने इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉंग बनाएं और हेल्वी राइट लें वाइटमिन सी रिच राइट वाइटमिन डी लें नैजुरल संद का सोच संद से आपको मिल जाएगी और फासफूर ना खाएं जंक फूर ना खाएं डबा बन खाना न खाएं ठीक है धन्यव झाल